Hello everyone, I am Ramesh Nishad and I welcome you all on behalf of Abhipsa and Abhipsa team. जैसा कि आप जानते हैं कि हम एक मिशन चला रहे हैं जिसका नाम है मिशन 2023, जिसमें ढेर सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स आपको वीडियो के माध्यम से प्रोवाइड किए जा रहे हैं। तो लास्ट वीडियो लेक्चर में हमने देखा था question answers of unit 2 humour. आज हम स्टार्ट करने वाले हैं यूनिट 3 का प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन आंसर्स, और हमारा जो यूनिट 3 है वो है इंक्लूजन। तो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन आंसर्स। तो हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो है ये, why did the academy send the girl to the conference. यहाँ पे पूछा जा रहा है कि जो गर्ल है, लड़की है, उन्हें एकेडमी के द्वारा कॉन्फ्रेंस में क्यों भेजा गया। तो जो किंग है उन्होंने आदेश दिया था, उन्होंने, अ, उनका ये कहना था कि वो एक मीन्स ज्ञान को, संसार के ज्ञान को वो एक बुक में संकलित करना चाहते थे, और इसीलिए वो संसार के जितने भी ज्ञानी लोग हैं, जितने भी विद्वान हैं, स्कॉलर हैं, उन्हें वो उस कॉन्फ्रेंस में आमंत्रित किए थे। तो उस एकेडमी में सबसे ज़्यादा गुणवान, सबसे ज़्यादा ब्राइटेस्ट कोई थी तो वो गर्ल थी, वो लड़की थी, और इसीलिए एकेडमी ने ये डिसाइड किया कि उस लड़की को उस कॉन्फ्रेंस में भेजा जाए। सो इसी वजह से इस लड़की को कॉन्फ्रेंस में एकेडमी के द्वारा भेजा गया। तो इसका जो आंसर होगा वो इस तरह से होगा, the girl was the brightest of all in the academy, so the academy sent her to the conference. और इसी वजह से एकेडमी ने उन्हें कहाँ भेजा, उस कॉन्फ्रेंस में भेजा। Now let's see the next question. Our next question is, why did the king invite scholars and philosophers from all over the world? जो किंग है वो संसार के जितने भी फिलोसोफर्स है, जितने भी विद्वान हैं, जितने भी, अ, ज्ञानी हैं, स्कॉलर्स है, अ, दार्शनिक है, फिलोसोफर्स है, उन सबको वो आमंत्रित क्यों किए थे? तो इसका रीज़न ये है कि जो किंग है वो चाहते थे कि संसार के ज्ञान को वो एक बुक में कंपाइल करना चाहते थे, संकलित करना चाहते थे, और इसी वजह से उन्होंने संसार के जितने भी स्कॉलर्स हैं, जितने भी फिलोसोफर्स हैं, उनको उन्होंने एक कॉन्फ्रेंस में आमंत्रित किए थे। तो इसका जो आंसर होगा वो इस तरह से होगा, the king wanted to compile all the knowledge in the universe in a book, so he invited the scholars and philosophers of the world. Now let's see the next question. Our next question is, how did the girl justify her presence in the auditorium? तो जो गर्ल है, लड़की है, उसने अपनी उपस्थिति को कैसे उन्होंने उचित ठहराया, उचित उन्होंने कैसे सिद्ध किया, कैसे प्रूव किया?
तो उन्होंने कैसे प्रूव किया? तो जितने भी विद्वान थे वो पसंद नहीं करते थे। क्यों पसंद नहीं करते थे? उनका मानना था, जो विद्वान है, जो एल्डरली स्कॉलर है, जितने भी स्कॉलर्स हैं, उनका मानना ये था कि ये जो कॉन्फ्रेंस है ये सिर्फ और सिर्फ पुरुषों के लिए है, यानी इस कॉन्फ्रेंस में सिर्फ पुरुष ही हिस्सा ले सकते हैं क्योंकि पुरुष ही विद्वान होते हैं। तब इस लड़की ने क्वेश्चन किया कि ऐसा, ऐसी क्या बात है कि जो महिलाएं हैं, जो महिला वर्ग है, जो लड़कियां हैं, उनके पास, फीमेल के पास ऐसा क्या है कि उनके पास गुण नहीं है। तो उन्होंने कहा कि हर, हर किसी के पास समानता है, चाहे नॉलेज की बात करो, चाहे ज्ञान की बात करो, जो भी, जो भी चीज़ों की बात करो, क्योंकि जो गर्ल है, फीमेल है, वो भी किसी भी मामले में किसी से कम नहीं है। तो इन्होंने एक प्रश्न उठाया कि, अ, जो लड़कियां हैं उनमें भी हर चीज़ें होती हैं, उनके पास भी ज्ञान है, उनके पास भी बुद्धि है, उनके पास भी गुण होता है। तो जो विद्वान हैं उनके साथ वाद विवाद हुआ और वाद विवाद में उन्होंने कहा कि जो हमारे जो फोर फादर्स थे, हमारे जो पूर्वज थे, उन्होंने ये सिद्ध किया, उन्होंने धर्म ग्रंथों में लिखा हुआ है कि जो महिलाएं हैं, महिलाएं हैं उनकी जो बौद्धिक क्षमता होती है वो पुरुषों से कम होती है। तब इन्होंने क्वेश्चन उठाया, उन्होंने प्रश्न किया, इस लड़की ने प्रश्न किया कि हमारे जो फोर फादर्स थे, हमारे जो पूर्वज थे, जो पुरुष थे, उन्हें ये कैसे पता चला कि महिलाओं की बौद्धिक क्षमता पुरुषों की बौद्धिक क्षमता से कम होती है। तब कोई भी ये बात सिद्ध नहीं कर सके कि महिलाओं की जो बौद्धिक क्षमता होती है वो पुरुषों से कम होती है। और इसी वजह से जो, अ, लड़की है उन्होंने इस तरह से उन्होंने सिद्ध किया कि हाँ भाई, लड़कियां यानी जो फीमेल है और मेल है दोनों हर चीज़ों में समान है, कोई भी किसी से कम नहीं है। तो इस तरह से उन्होंने प्रूफ किया। तो आंसर हो जाएगा the girl asked the elderly male scholar, so our forefathers proved that women are weaker than men is intellect. None could answer her question. Thus she justified her presence by putting before them her witty questions. और इस तरह से उन्होंने अपने क्वेश्चन के द्वारा सबको शांत करा दी। क्यों? क्योंकि इनका जो क्वेश्चन था, इनके क्वेश्चन का आंसर कोई भी नहीं दे पाए वहाँ के एल्डरली स्कॉलर और जितने भी विद्वान थे, कोई भी इनके क्वेश्चन का आंसर नहीं दे सके। सो इस तरह से उन्होंने अपनी जो उपस्थिति है उनको उन्होंने सिद्ध किया, उन्होंने जस्टिफाई किया। Now let's see the next question. Our next question is what made the king support the girl in the end? Last में जो किंग है उनको ऐसी कौन सी बात है जिसकी वजह से उन्हें अब जो गर्ल है उनका सपोर्ट करना पड़ा, उन्होंने इस तरह से उन्होंने सपोर्ट किया। तो इसका रीज़न ये है कि जब लड़की क्वेश्चन करती है तो उनके क्वेश्चन का जवाब वहाँ पे कोई भी नहीं दे पाते हैं, यानी उस वाद विवाद में उस लड़की के क्वेश्चन का जवाब कोई भी नहीं दे पाते और अंत में जो विद्वान है, एल्डरली स्कॉलर है, वो हार मान जाते हैं और कहते हैं कि मुझे अध्ययन की आवश्यकता है, और इस तरह से वो भी उनका जवाब नहीं दे पाते और इसलिए अंत में किंग को उनका सपोर्ट करना पड़ता है। इस तरह से वो सपोर्ट करते हैं कि ठीक है, अब ये जो लड़की है वो उस कॉन्फ्रेंस में हिस्सा ले सकती है और इस तरह से।
आंसर हो जाएगा the elderly scholar could not answer her by giving an example and requested the king to study more. Then the king allowed her to sit in the panel of scholars. और इस तरह से किंग को, जो है उनको अलाउ करना पड़ा कि ये भी जो है स्कॉलर्स के बीच में बैठ सकती है, उस कॉन्फ्रेंस में हिस्सा ले सकती है। Now let's see the next question. Our next question is who are bad guys mentioned in the poem? Why are they called bad guys? Bad guys है कौन? तो बैड गाइज कौन है? बैड गाइज, बैड गाइज यानी जो बुरे लड़के हैं, बुरे लोग हैं, वो नॉर्मल ही लड़के हैं और जो कि, उन बच्चों को जो डिसेबल्ड है, जो दिव्यांग है, उन बच्चों को वो चिढ़ाते हैं, उनका मजाक उड़ाते हैं, उन पे हंसते हैं, उनके चेहरों को लेकर के, उनके बालों को लेकर के, उनके बोलने के तौर तरीकों को लेकर के, उनके खेलने के तौर तरीकों को लेकर के वो उनकी निंदा करते हैं, उनकी बुराई करते हैं। तो वही है बैड गाइज। ओके, तो आंसर हो जाएगा in the poem bad guys are the normal children but they are mean minded. वो संकीर्ण विचारधारा वाले हैं। The poet has called them bad guys because they always irritate the disabled children. Disabled जो children है, special जो children है, उनको वो irritate करते हैं। Now let's see the next question. List the things that bad guys bother the children about. उन चीज़ों की, उन बातों की हमें लिस्ट बनानी है जिसमें जो बैड गाइज है, जो बुरे लड़के हैं, बुरे लोग हैं, वो उन बच्चों के बारे में वो बुरा बुरा कहते हैं, उनका सिर खाते हैं, उनका दिमाग खाते हैं। तो वो क्या चीज़ें हैं? तो वो चीज़ें ये है कि वो उनके चेहरे को लेकर के, उनके बालों को लेकर के वो आ, कमिटमेंट करते हैं, यानी वो लोग कमेंट करते रहते हैं, ठीक है, कमेंट करते रहते हैं। इसके अलावा वो क्या करते हैं? इसके अलावा वो उनके खेलने के तौर तरीकों को लेकर के, उनके बात करने के तौर तरीकों को लेकर के वो कमेंट करते हैं, बुरे बुरे कमेंट करते हैं। इसके अलावा क्या करते हैं बैड गाइज? इसके अलावा जो बैड गाइज है वो गलत तरीके से खेलते हैं उनके सामने, गलत तरीके से वो सोते हैं, लेटते हैं, बातें करते हैं, तो इस तरह से है। तो आंसर हो जाएगा the things bad guys bother the children about are following. The bad guys say bad words about their skin and hair. The bad guys say bad words about their way of talking and playing. The mean guys play, laugh and sleep in their wrong way. और इस तरह से वो गलत तरीके से हंसते हैं, खेलते हैं, उनसे बातें करते हैं। तो इस तरह से ये एक लिस्ट तैयार हो जाएगा। Now let's see the next question. Our next question is what can we understand if we use more than our sight?
यदि हम यूज़ करें, यदि हम अपने दृष्टिकोण से ज़्यादा यूज़ करें तो ये जो डिसेबल जो चिल्ड्रन है उनके विचार हैं, तो इनसे हम क्या समझते हैं, व्हाट कैन वी अंडरस्टैंड, हम इससे क्या समझ सकते हैं इस लाइन से। If we use more than our sight, तो इससे हम ये समझ सकते हैं कि जो डिसेबल जो चिल्ड्रन है उनके पास गुणों की कमी नहीं है, उनके पास हर एक चीज़ें हैं। एक नॉर्मल बच्चे के पास जो गुण है, जो क्वालिटी है, जो कुछ वो कर सकता है, उससे भी ज़्यादा अच्छे से एक डिसेबल चिल्ड्रन भी कर सकता है। इसलिए हमें कभी भी डिसेबल जो चिल्ड्रन हैं, दिव्यांग बच्चे हैं या दिव्यांग लोग हैं, उनके साथ कभी भी हमें बुरा व्यवहार नहीं करना चाहिए। हमें ये नहीं सोचना चाहिए कि वो हमसे किसी मामले में कम है, वो हमसे आगे भी कर सकते हैं, वो अच्छे से कर सकते हैं। यही जो है इस लाइन का मतलब है। तो ये हम समझ सकते हैं। If we use our more sight about the disabled children, we can understand that they can do more than the others. वो अन्य से ज़्यादा अच्छे से भी कर सकते हैं। किसी को हमें कमज़ोर नहीं समझना चाहिए। Now let's see the next question. What problems does Louis have? Louis के पास क्या समस्या है? लुई के पास ये समस्या है कि उसे ऑटिज्म, ऑटिज्म की समस्या है, यानी मेंटल प्रॉब्लम की समस्या है, एक बीमारी है मेंटल से रिलेटेड, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा Louis was suffering from autism, mental imbalance. Okay, now let's see the next question. Why does Louis not want to go to social skills or speech? तो जो लुई नाम का लड़का है वो सोशल स्पीच या मीन्स यहाँ पे सोशल स्किल्स यानी जो सामाजिक कौशल है या फिर जो स्पीच है, सोशल स्पीच है, सोशल स्किल्स है, इनमें वो भाग क्यों नहीं लेता है, उनमें वो जाता क्यों नहीं है? इसका रीज़न ये है कि वो जो लड़का है वो पढ़ाई में ध्यान लगाना चाहता है, वो टीचर्स के साथ बैठ करके अपने जो जितने भी फ्रेंड्स हैं, स्टूडेंट्स हैं, उनके बीच रह करके वो पढ़ाई करना चाहता है, वो सीखना चाहता है, वो अपनी क्लास को मिस नहीं करना चाहता है और इसी वजह से वो यहाँ नहीं जाता, सोशल स्किल्स या स्पीच में वो भाग नहीं लेता है, वहाँ वो नहीं जाता है। तो आंसर हो जाएगा Louis wants to go to his class regularly and wants to sit with the students and teacher to learn with them. He does not want to miss his class, so he does not want to go to social skills or speech. और यही वजह है जिसकी वजह से वो सोशल स्किल्स या सोशल स्पीच में वो नहीं जाता है। Now let's see the next question. When did Louis feel scared? यहाँ पे पूछा जा रहा है कि जो लुई है उसको डर कब लगता है, वो डर को कब फील करता है, मीन्स वो कब फील किया। When did Louis feel scared, उन्होंने डर को कब फील किया।
तो जब वो अपनी माँ के बारे में अपने प्राइमरी टीचर, अ, प्राइमरी स्कूल के टीचर से वो पूछते हैं तो उनके जो टीचर है, उसके जो टीचर है प्राइमरी स्कूल के टीचर, वो सीधा डायरेक्ट बोल देते हैं कि तुम्हारी जो माँ है वो चली गई है, यानी उनका देहांत हो गया है। तो यही जो बात है, इसी बात से लुई जो है काफ़ी डर जाता है। तो इस तरह से जब किसी की माँ की डेथ हो जाती है तो उसे डायरेक्ट ऐसा नहीं कहना चाहिए। इसी बात को वो कहता है कि जब उसको ऐसा कहा जाता है तो वो काफ़ी डर जाता है, काफ़ी स्केर्ड हो जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा the teacher in Louis primary school reply to his question of his mother's whereabout that she has gone, Louis felt scared. और इसी वजह से वो काफ़ी डरा हुआ फील करता है और यही रीज़न है। Now let's see the next question. Our next question is why does Louis like to be in his regular classes? यहाँ पे पूछा जाए कि जो लुई है, लुई नाम का लड़का है, वो अपनी क्लास में रेगुलरली क्यों रहना चाहता था, क्यों रहना चाहता है, ओके, क्यों वो पसंद करता है रेगुलरली क्लास में वो रहना, अपने आप को प्रेजेंट करना क्यों पसंद करता है। तो इसका रीज़न क्या है? इसका रीज़न ये है कि वो कुछ सीखना चाहता है, अपने टीचर से कुछ सीखना चाहता है, जितने भी स्टूडेंट्स हैं उनसे सीखना चाहता है और इसी वजह से वो अपनी क्लास को मिस नहीं करना चाहता है। तो इस तरह से आप भी अपनी क्लास को कभी मिस मत करिए, हमेशा लगातार हमारे साथ बने रहिए, क्योंकि हम हर दिन आपको अलग-अलग सब्जेक्ट्स के वीडियो लेक्चर आपको प्रोवाइड करते जा रहे हैं। लगातार आप पढ़ते रहिए, हमेशा पढ़ते रहिए, पढ़ाई करते रहिए, अपनी लाइफ बनाते रहिए, क्योंकि पढ़ाई में लाइफ है। यदि आप गेम वगैरह खेलते हैं, वीडियो गेम खेलते हैं और दूसरी चीज़ों में यदि ध्यान देते हैं तो उससे आपका, आपका जो करियर है वो नहीं बन सकता। इसलिए लगातार आप भी पढ़ते रहिए, लुई की तरह आप अपनी क्लास को कभी मिस मत करिए, ठीक है। हम लोग आपके साथ हैं, हमारी टीम आपके साथ है। I will meet you in the next video lecture. Till then, thank you.